Yes students, good morning everyone, welcome to ANANT MATHEMATICS। तो स्टूडेंट आज हम बात करने वाले हैं class tenth mathematics exercise number 13.2। 13.2 exercise का सम नंबर फर्स्ट है, a solid is in the shape of a cone standing on a hemisphere. एक हेमिस्फीयर है जिसके ऊपर एक कोनिकल शेप का सॉलिड, ठीक है, खड़ा है यानी कि है, with both their radii being equal to 1 centimetre. दोनों के रेडियाई 1 सेंटीमीटर हैं। मतलब क्या है, जो हेमिस्फीयर है, ध्यान देना डायग्राम मैंने बना रखा है, ये हमारे पास हेमिस्फीयर है, ठीक है। तो इस हेमिस्फीयर का जो रेडियस है 1 सेंटीमीटर है, इसके ऊपर कोन है, कोन का रेडियस भी 1 सेंटीमीटर है, ओके। तो नेक्स्ट स्टेप हमारे पास है, हाँ जी, तो नेक्स्ट स्टेप में इन्होंने कहा है and the height of the cone is equal to its radius. जो कोन की हाइट है वो रेडियस के इक्वल है। Find the volume of the solid in terms of pi. Pi की टर्म में हमने जो सॉलिड है उसका वॉल्यूम फाइंड करना है, ठीक है। तो कोनिकल पार्ट का रेडियस और हाइट इन्होंने इक्वल दे रखे हैं, ठीक है। तो ध्यान देंगे यहाँ पर आपने क्या फाइंड करना है, सॉलिड का वॉल्यूम फाइंड करना है, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, हाँ जी, आपको मालूम है कि इस सॉलिड के हमारे पास टू पार्ट्स हैं, कौन-कौन से हैं। वन इज़ हेमिस्फेरिकल, तो हेमिस्फीयर का वॉल्यूम निकालने का फार्मूला क्या होता है, two by three pi r cube. Second part हमारे पास कौन सा है, कोनिकल, तो कोन का वॉल्यूम निकालने का फार्मूला क्या होता है, one by three pi r square h. जो हमारे पास सॉलिड है, सॉलिड में क्या कुछ शामिल है, एक तो इसका ये हेमिस्फेरिकल पार्ट शामिल है जो नीचे है, ऊपर कोनिकल पार्ट है, ठीक है। तो जब बात सॉलिड की हुई है, सॉलिड का वॉल्यूम फाइंड करना है, तो आपने क्या करना है, दोनों हिस्सों का वॉल्यूम फाइंड करना है, ठीक है। जो हेमिस्फेरिकल पार्ट है उसका वॉल्यूम निकालने का formula two pi, two by three pi r cube होता है, प्लस जो कोनिकल पार्ट है, ऊपर वाला हिस्सा है, उसका वॉल्यूम निकालेंगे तो one by three pi r square h, ठीक है। अब आपको मालूम है कि वन बाय थ्री इधर टू बाय थ्री है, तो वन बाय थ्री कॉमन निकाल सकते हैं आप लोग। पाई दोनों में है, पाई कॉमन निकाल सकते हैं। आर दोनों में सेम है, जो हेमिस्फेरिकल है उसकी आर भी 1 है, रेडियस 1 है, और जो कोनिकल है उसका रेडियस भी 1 है, ठीक है। तो रेडियस भी कॉमन निकाल सकते हैं। यहाँ पर आर क्यूब है, यहाँ पर आर स्क्वायर है, तो आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा जो स्मॉल है। देखिए टू बाय थ्री में से वन बाय थ्री बाहर है तो यहाँ टू बच गया, पाई तो पाई बाहर है, आर क्यूब में से आर स्क्वायर बाहर है तो यहाँ टू आर बच जाएगा, plus one by three pi r square h, one by three pi r square, one by three pi r square common, तो अंदर हमारे पास एच बच जाएगा, ठीक है।
तो वन बाय थ्री, हाँ जी, पाई की फॉर्म में आंसर निकालना है ना, पाई को वैसे का वैसे ही रखो। आर की वैल्यू क्या है, आर की वैल्यू वन दे रखी है, ठीक है, तो वन का स्क्वायर हो जाएगा इंटू में टू इंटू आर की वैल्यू वन प्लस एच की वैल्यू क्या है, एच मतलब ये रहा एच, किसका एच निकालना है, जो कोन है उसका एच, ठीक है। तो कोन की हाइट हमें वन दे रखी है, एक पॉइंट था बीच में कि कोनिकल पार्ट की हाइट है जो हेमिस्फेरिकल पार्ट की हाइट के इक्वल है, ठीक है। तो हेमिस्फेरिकल पार्ट की हाइट या रेडियस के कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको मालूम है हेमिस्फीयर का रेडियस हाइट इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने बोला था कि जो कोन की हाइट है वो कोन के रेडियस के इक्वल है, यानी कि वन सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर क्या बच गया, वन बाय थ्री पाई, वन का स्क्वायर करेंगे वन आएगा, आएगा, कोई रूट लिखने की नहीं है यहाँ पर, टू इंटू वन टू होता है और प्लस में वन का वन लगा दो, ठीक है। तो वन बाय थ्री पाई और मल्टीप्लाई में टू प्लस वन हमारे पास थ्री आ जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल कर सकते हैं, तो आंसर अपने पास बन गया पाई सेंटीमीटर स्क्वायर या क्यूब, क्यूब आएगा क्योंकि वॉल्यूम की बात हुई है, ठीक है, वॉल्यूम के लिए क्यूब लगाना है और जब भी Surface Area की बात हो वहाँ पर आप स्क्वायर लगाएंगे। तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, जो टोटल हमारे पास ये सॉलिड है, ठीक है, इसका वॉल्यूम कितना आ रहा है, पाई, यानी कि twenty two by seven cube centimetre, ठीक है। तो क्योंकि हमने आंसर पाई की फॉर्म में निकालना था, इन्होंने दे रखा ना pi, find the volume of the solid in terms of pi, pi की फॉर्म में आंसर निकालना था, तो इसलिए हमने पाई को चेंज नहीं किया, पाई की वैल्यू हमने 3.14 जहाँ फिर ट्वेंटी टू बाई सेवन फिल नहीं की है। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट है हमारे पास सम नंबर सेकंड। ये स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट सेकंड सम है Rachel an engineering student, Rachel हमारे पास कोई स्टूडेंट है इंजीनियरिंग का, was asked to make a model, उसको एक मॉडल बनाने के लिए कहा गया था, शेप्ड लाइक ए सिलेंडर। यहाँ से हमारा सम स्टार्ट होता है। मॉडल किस टाइप का उसने बनाना है, मॉडल उसने बनाना है सिलेंड्रिकल टाइप का। क्या बनाना है उसने, सिलेंड्रिकल टाइप का मॉडल बनाना है, लाइक ए सिलेंडर, ठीक है। With two cones attached at its two ends by using a thin aluminium sheet, कोई पतली सी एल्युमिनियम की शीट हमने यूज करनी है। सिलेंडर के दोनों सिरों पर क्या है, टू कोन लगाए गए हैं, टू कोन लगाए गए हैं सिलेंडर के दोनों सिरों पर, ठीक है। तो the diameter of the model is 3 centimetre and its length is 12 centimetre. जो मॉडल है उसका, उसका डायामीटर कितना है, 3 सेंटीमीटर है, डायामीटर है, ध्यान रखना, इसका हाफ करेंगे रेडियस आ जाएगा, और उसकी जो लेंथ है वो 12 सेंटीमीटर है।
If each cone has a height of 2 centimeter, find the volume of air contained in the model that Rachel made. जो रचेल ने मॉडल बनाया है उसमें कितनी एयर कंटेन हो सकती है वो हमने बताना है, कितनी एयर आ सकती है। Assume that the outer and inner dimension of the model to be nearby by the same, ठीक है। तो जो आउटर और जो इनर डायमेंशन है, ठीक है, वो लगभग सेम मानी है इन्होंने, ठीक है। तो ध्यान देंगे, मॉडल जो है हमारे पास, ठीक है, सेकंड सम है। हाँ जी, इसे अपन किस टाइप से रखें, चलो ऐसे ही रह लेते हैं वर्टिकल फॉर्म में। पहले सिलेंड्रिकल पार्ट तैयार करेंगे इसका, ये सिलेंड्रिकल पार्ट इसका तैयार हो रहा है, यस। अब दोनों सिरों पर क्या है, कोन बनाए गए हैं, ठीक है। तो एक कोन हम लोग इधर बना देते हैं, ठीक है, इस टाइप से दोनों सिरों पर कोन बनाए गए हैं, ठीक। तो इसमें इन्होंने साफ-साफ बोल रखा है diameter of the model is 3 centimetre. Model का डायमीटर, ये रहा मॉडल का डायमीटर, ठीक है, ये 3 सेंटीमीटर डायमीटर है पूरा, तो थ्री बाय टू सेंटीमीटर इसका रेडियस हो जाएगा। सेम रेडियस ऊपर बनेगा थ्री बाय टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो नेक्स्ट है इट्स लेंथ इज 12 सेंटीमीटर, जो मॉडल की लेंथ है वो कितनी है, लेंथ 12 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ध्यान देना, जो हमारे पास मॉडल था उन्होंने सिलेंड्रिकल कहा है हमें, ठीक है, मॉडल क्या कहा है, सिलेंड्रिकल। अब किसकी लेंथ है, मॉडल की लेंथ, ठीक है। ऊपर ऊपर देखो, to make a model shaped like a cylinder, cylinder type का हमारे पास मॉडल है। इसका मतलब ये हुआ कि जो लेंथ दे रखी है ना, ये, ये ओनली हमारे पास सिलेंडर की दे रखी है, ठीक है। तो सिलेंडर की लेंथ यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये दे रखी है 12 सेंटीमीटर, ठीक है। इसके बाद इन्होंने क्या दे रखा है, each cone has a height 2 centimetre, जो कोन है उसकी हाइट अलग से हमें दे रखी है, ये कितनी हाइट है, 2 सेंटीमीटर दे रखी है, ये हाइट हमें 2 सेंटीमीटर दे रखी है, ठीक है। फिर से मैं बता दूं कि इन्होंने बोला है कि diameter of the model is 3 centimetre, model का डायमीटर ये वाला 3 सेंटीमीटर है, रेडियस मैंने थ्री बाई टू कर दिया, ठीक है। Height length, sorry its length is 12 centimetre. अब मैंने 12 सेंटीमीटर यहाँ से लेकर यहाँ तक नहीं लिया है, ठीक है, ओके। तो मैंने यस्ट यानी कि जो सिलेंड्रिकल पार्ट है उसकी लेंथ ली है, क्योंकि स्टार्टिंग में इन्होंने जो दे रखा है वो लिखा हुआ है कि was asked to make a model shaped like a cylinder, यानी कि कहने का मतलब है जो मॉडल है वो सिलेंडर टाइप का स्टार्टिंग में बोल रखा है, यानी कि इन चीज़ों को मेंशन नहीं किया, मॉडल सिलेंड्रिकल ही माना गया है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये सिलेंडर की हाइट ही दे रखी होगी इन्होंने, ठीक है।
चलिए इसका हमने वॉल्यूम फाइंड करना है, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ, हाँ जी, ठीक है, जो हमारे पास मॉडल है उसका वॉल्यूम हमने फाइंड करना था। हाँ जी, मॉडल में कौन-कौन से पार्ट हैं? एक तो देखो इसका सिलेंड्रिकल पार्ट है, ठीक है। सिलेंडर का वॉल्यूम निकालने का फार्मूला हमारे पास क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है ये, ठीक है। तो इसके बाद इसके दो पार्ट हैं कोनिकल पार्ट, क्योंकि ये दो पार्ट हैं तो पहले टू लिख लेते हैं, ठीक है, टू मल्टीप्लाई, हाँ जी, कोन का वॉल्यूम निकालने का फार्मूला हमारे पास क्या होता है, one by three pi r square h, ठीक है। क्यों किया मैंने मल्टीप्लाई टू से, क्योंकि दो थे। फिर से सुन लो, हमने सिंपल सम है वॉल्यूम वाले, सरफेस एरिया में फिर भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है बच्चों को, ठीक है, लेकिन वॉल्यूम में कुछ नहीं है। अब मॉडल का वॉल्यूम निकालना है, इसमें कितनी एयर आ सकती है ये निकालनी है, ठीक है। तो सिलेंडर का वॉल्यूम ये रहा पाई आर स्क्वायर एच, तो प्लस में क्या करना है, दोनों जो हमारे पास कोनिकल पार्ट हैं उनका जो वॉल्यूम आएगा, क्योंकि दो हैं कोनिकल पार्ट तो मैंने टू से मल्टीप्लाई कर ली स्टार्टिंग में, और एक कोनिकल पार्ट का वॉल्यूम निकालना हो तो फार्मूला है one by three pi r square h, ठीक है। तो अब यहाँ से आप लोग कॉमन निकाल लें। कॉमन निकालने का बेनिफिट इतना रहता है कि कैलकुलेशन थोड़ी इजी पड़ती है, बाकी आपकी चॉइस है कॉमन निकालें चाहे ना निकालें। पाई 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 कॉमन निकाल लो, r square r square common निकाल लो, ठीक है। अब यहाँ पर एच कॉमन नहीं आ सकती, कारण क्या है, इसका मीनिंग ये है कि क्यों, क्योंकि जो सिलेंड्रिकल पार्ट है उसका तो एच डिफरेंट है और जो कोनिकल पार्ट है उसकी एच डिफरेंट है। सिलेंड्रिकल पार्ट की एच कितनी है, हाइट कितनी है, 12 सेंटीमीटर है, और जो कोनिकल पार्ट है उसकी हाइट कितनी है, 2 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो एच डिफरेंट है तो इसे ऐसे कर लो, यहाँ पर एच वन लिख लो, ठीक है, यहाँ एच टू लिख लो, ऐसे कर लो, ठीक है, दिखाने के लिए कि ये डिफरेंट है मतलब, ठीक। तो आर, आर दोनों में सेम थी, ठीक है। जो सिलेंडर की आर है रेडियस, ये ध्यान दो, जो सिलेंडर का बेस है, जो सिलेंडर का बेस है वही जो कोनिकल पार्ट है उसकी टॉप है, तो रेडियस सेम है, इसलिए रेडियस को आर स्क्वायर आर स्क्वायर लिख, लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पाई आर स्क्वायर कॉमन है तो अंदर हमारे पास बचेगा H dash, sorry H one, ठीक है, प्लस में आ जाएगा टू बाय थ्री, हाँ जी, पाई आर स्क्वायर बाहर है, यहाँ पर एच टू लगा दो, ठीक है। तो हाँ जी, यहाँ पर वैल्यू फिल कर सकते हैं, ठीक है। पाई की वैल्यू हमें पूछ दे क्या रखा है इन्होंने, twenty two by seven fill करें, ठीक है।
हाँ जी स्टूडेंट्स ध्यान देना, पाई की value twenty two by seven, R की वैल्यू ये रही, आर की वैल्यू, ठीक है, ये फिल करेंगे आप three by two multiply three by two, क्यों डबल बार क्यों, क्योंकि आर स्क्वेयर था यहाँ पर। एच वन, एच वन हमारे पास कौन सा है, ये क्या था वॉल्यूम, सिलेंडर का वॉल्यूम था ना, तो एच वन ट्वेल्व हुई हमारे पास, plus two by three multiply H two, ठीक है, एच टू मतलब जो कोन है उसकी हाइट कितनी है, दे रखी है टू सेंटीमीटर, तो यहाँ पर टू लगा दो। हाँ जी, तो कुछ कैंसिल करना कर लो, नहीं तो बाद में कर लेंगे, कोई बात नहीं। Twenty two by seven into three into three कितना हो गया नाइन, बाय में आ जाएगा फोर, यहाँ पर ट्वेल्व अपॉन वन प्लस में क्या आ जाएगा two into two four by three, twenty two by seven into nine by four, LCM हमारे पास थ्री आ जाएगा, तो थ्री को वन से डिवाइड किया थ्री आ जाएगा, इसको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करो, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स होता है, थ्री से थ्री कैंसिल करेंगे तो फोर आ जाएगा। Twenty two by seven into nine by four multiply thirty six और फोर कितना हो गया फोर्टी बाय थ्री बन जाएगा ये। अब कैंसिल करो, ये फोर से कैंसिल हो रहा है टेन आ जाएगा, और यहाँ पर ये थ्री से कैंसिल कर दो थ्री आ जाएगा यहाँ पर, तो ऑल ओवर ट्वेंटी टू, हाँ जी ठीक है, ट्वेंटी टू बाय सेवन है, इन टू में थ्री को टेन से मल्टीप्लाई की तो थर्टी आ जाएगा। इनकी कैलकुलेशन क्या बनेगी जीरो, और यहाँ सिक्स और सिक्स बाय सेवन, ठीक है, इसको डिवाइड कर लेते हैं। ये स्टूडेंट्स ध्यान देना, थोड़ा आंसर चेक किया गया है। तो क्या बोला था मैंने कि जो हाइट है हमारे पास, ध्यान देंगे, ठीक है, ये ट्वेल्व सेंटीमीटर मैंने सिलेंड्रिकल पार्ट की ली थी, ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू मी होना भी ऐसे ही चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मॉडल की इन्होंने डायामीटर थ्री सेंटीमीटर दे रखी है, मॉडल का डायामीटर कितना है थ्री सेंटीमीटर है, और हाइट हमारे पास, ठीक है, टोटल हाइट दे रखी है, हालांकि ये वर्ड बोला नहीं है, और ऊपर से देखें तो मॉडल को इन्होंने सिलेंड्रिकल बोला था, तो इसलिए मैंने सिलेंडर के हिसाब से इसकी हाइट ले ली थी, लेंथ ले ली थी ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। तो ध्यान देंगे, फिर से मैं बोल रहा हूँ, सुन ले ध्यान से। हाँ जी, हाँ ये देखिए ध्यान से कि जो मैंने हाइट ली है वो सिलेंड्रिकल पार्ट की ली है, यहाँ कुछ मेंशन नहीं है, स्टार्टिंग में मेंशन है कि ये मॉडल है वो सिलेंड्रिकल टाइप का है, ठीक है। तो एक्चुअली क्या होना चाहिए, सिलेंडर की लेंथ ही ट्वेल्व होनी चाहिए, लेकिन इन्होंने टोटल जो मॉडल है उसकी लेंथ को ट्वेल्व कंसीडर किया है, ठीक है। तो इनके हिसाब से करेंगे तो ध्यान देंगे, हाँ जी, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लेंथ है वो ट्वेल्व है, ठीक है। आंसर अगर मैच करते हैं, सुन लें ध्यान से, तो टोटल जो हमारे पास ट्वेल्व है और हमें कोनिकल पार्ट की हाइट तो अलग से दे ही रखी है टू सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर ये हो गया और टू सेंटीमीटर ये हो गया, यानी कि बीच में जो सिलेंडर है इसकी हाइट बचेगी या इसकी लेंथ बचेगी वो कितनी है, वो एट सेंटीमीटर है। तो मतलब आपने जो ट्वेल्व लेना है वो क्या करना है, जो पूरा मॉडल है, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की वो लेंथ है, ठीक है, तो उसमें से कोनिकल पार्ट कितना है टू सेंटीमीटर, ये भी टू सेंटीमीटर, तो ट्वेल्व में से two plus two four minus कर देंगे तो ये एट आ जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है जो सिलेंड्रिकल पार्ट है क्या था, क्या है इसकी हाइट एच वन हमारे पास क्या है एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर एट फिल करेंगे आप लोग, यहाँ पर एट आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर भी एट आ जाएगा। हाँ जी, ध्यान दें, यहाँ पर हमारे पास ये एट हो जाएगा। हाँ जी, एट को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा ट्वेंटी फोर, बस ओके, यहीं पर चेंज करना है। ट्वेंटी फोर और एट हमारे पास हो जाएगा ट्वेंटी एट, हाँ जी, twenty four plus four twenty eight, तो बाय थ्री है तो थ्री से ये कैंसिल किया हमने, यहाँ पर थ्री आ गया। इसके बाद फोर से ये कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा फोर सेवन जा ट्वेंटी एट होता है, तो यहाँ पर सेवन आ जाएगा, जीरो ये हटा दी मैंने, ठीक है। तो ध्यान देना नाइन को मैंने थ्री से कट किया, थ्री आ जाएगा, ट्वेंटी एट को फोर से कट किया, सेवन आ जाएगा। अब ये सेवन से हम सेवन कैंसिल कर देंगे, ठीक है। तो अपने पास क्या बन गया, अपने पास सेवन भी कैंसिल हो गया और यहाँ पर थ्री बचा, जीरो यहाँ से कैंसिल हो गई, ठीक है। तो ट्वेंटी टू को थ्री से मल्टीप्लाई, इतना ही बचा हमारे पास, twenty two multiply three that is sixty six, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, ये ये आ जाएगा सिक्सटी सिक्स स्के, सॉरी क्यूब, स्केयर नहीं क्यूब सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं फिर से मेंशन कर दूं कि जो हमारे पास मॉडल था ये वाला, इसकी टोटल हाइट यहाँ से यहाँ तक ट्वेल्व है, ना कि सिलेंडर की ट्वेल्व है, ठीक है। क्योंकि इन्होंने स्टार्टिंग में जो फर्स्ट लाइन दे रखी थी उसमें बोला था कि मॉडल क्या है, सिलेंडर टाइप का है, ठीक है। तो इसलिए मुझे लगा कि जो हमें लेंथ दे रखी है वो अकेली सिलेंडर की दे रखी है, ठीक है। तो सिलेंडर की लेंथ से हमने किया था, उससे आंसर मैच नहीं हुआ, तो मैंने क्या किया, फिर से चेंज किया, फिर मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरे मॉडल की लेंथ ली, जिससे हमारा आंसर राइट आ रहा है, ठीक है। ये थोड़ी, हाँ जी ठीक है, अब यस स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट हमारे पास इसी एक्सरसाइज का सम नंबर थर्ड है। A gulab jamun contains sugar syrup up to about 30% of its volume. ये डिब्बा दिखाई दे रहा होगा आपको सिलेंड्रिकल, इसके अंदर गुलाब जामुन भी दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है, छोटे-छोटे हैं। तो एक गुलाब जामुन में क्या दे रखा है, शुगर सिरप, ठीक है, रस वगैरह कितना है, शुगर कितना है उसके बारे में दे रखा है, ठीक है, कितना है, जितना इसका वॉल्यूम है उसका 30%, टोटल वॉल्यूम का 30% क्या है, शुगर है गुलाब जामुन में, ठीक है। Find the approximately how much syrup would be found in 45 gulab jamun, यानी कि 45 गुलाब जामुन हैं तो उनमें शुगर सिरप कितना आएगा, ठीक है, ये बताना है। Each shaped like a cylinder, हर एक गुलाब जामुन किस शेप का है, सिलेंड्रिकल शेप का है, with two hemispherical ends with length 5 centimetre and diameter 2.8 centimetre, ठीक है। तो क्या दे रखा है कि एक गुलाब जामुन है उसमें 30% उसके वॉल्यूम का शुगर है, ठीक है, जो वॉल्यूम है उस गुलाब जामुन का उसका 30% क्या होगा, शुगर होगा। फिर 45 गुलाब जामुन में कितना शुगर है ये बताना है आपने, शुगर सिरप है, ठीक है। तो हर एक गुलाब जामुन सिलेंड्रिकल टाइप का है और साथ में क्या है, जो सिलेंडर के दोनों एंड हैं, यानी टॉप बॉटम कह सकते हैं, दोनों क्या है, हेमिस्फेरिकल टाइप के हैं, ठीक है। तो विद लेंथ, लेंथ कितनी है, लेंथ है गुलाब जामुन के 5 सेंटीमीटर और डायामीटर है 2.8 सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, थर्ड सम में यहाँ पर कर लेते हैं, ये हम गुलाब जामुन की शेप बनाएंगे, ठीक है, डिब्बा नहीं बनाएंगे यहाँ पर हम लोग, केवल गुलाब जामुन को ही मेंशन करेंगे, ठीक है। अब गुलाब जामुन किस टाइप का है, सिलेंड्रिकल टाइप का है, ठीक है। तो गुलाब जामुन के बारे में एक बात क्लियर कर रखी है इन्होंने कि जो गुलाब जामुन है, ठीक है, उसका डायामीटर है 2.8 सेंटीमीटर, ये 2.8 सेंटीमीटर यहाँ से ये है डायामीटर, ठीक है। तो ये कितना हो गया, ये हो गया 1.4 सेंटीमीटर रेडियस, ठीक है, ये भी 1.4 सेंटीमीटर। अगर ये 1.4 सेंटीमीटर है, ये भी 1.4 सेंटीमीटर होगा, और ये, ठीक है, जो इसका हेमिस्फीयर है, इसकी हाइट समझ लो, ये रेडियस के इक्वल आएगी, यानी कि ये भी 1.4 सेंटीमीटर बनेगी, ठीक है। ये कितनी बनेगी, ये भी 1.4 सेंटीमीटर बनेगी। टोटल लेंथ कितनी है गुलाब जामुन की, टोटल लेंथ दे रखी है हमें 5 सेंटीमीटर, ठीक है, टोटल लेंथ 5 सेंटीमीटर हमें दे रखी है। अब ये देखो कि 1.4 इधर से है, 1.4 इधर से है, टोटल 5 है, तो 5 में से 1.4, 1.4 यानी कि 2.8 माइनस कर दो, तो ये सिलेंडर की जो लेंथ या हाइट आ चुकी है ये कितनी है, 2.2 सेंटीमीटर। ठीक है, फिर से मैं बात क्लियर कर दूं कि जो हमारे पास गुलाब जामुन है वो किस टाइप का है, सिलेंड्रिकल टाइप का है, उसके दोनों एंड पर हेमिस्फेरिकल लगे हुए हैं और क्या है, विद लेंथ 5 सेंटीमीटर, गुलाब जामुन की लेंथ 5 सेंटीमीटर है, डायामीटर 2.8 है। तो गुलाब जामुन की जो लेंथ है ना वो यहाँ से लेकर यहाँ तक कंसीडर होगी पूरी। ठीक है, तो अगर डायामीटर अपने पास कितना दे रखा है इन्होंने, डायामीटर 2.8 है, ठीक है, तो रेडियस 1.4, ये 1.4, ये भी 1.4, सेम ये 1.4, ये भी 1.4, तो 1.4 इधर से 1.4 इधर से काट दो, 2.8 हो जाएगा। टोटल हमारे पास जो हाइट है या लेंथ है इसकी गुलाब जामुन की 5 सेंटीमीटर है, तो 5 में से 1.4, 1.4 माइनस किया तो सिलेंडर की हाइट आ गई, यानी कि लेंथ आ गई। ठीक है, अब आपने पहले एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम फाइंड करना है। ठीक है, वॉल्यूम फाइंड करना है 1 गुलाब जामुन का। ठीक है, वॉल्यूम ऑफ 1 गुलाब जामुन, हाँ जी, एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस हेमिस्फेरिकल पार्ट का वॉल्यूम निकालना पड़ेगा, सिलेंडर का वॉल्यूम निकालना पड़ेगा और प्लस में फिर से हेमिस्फेरिकल पार्ट का वॉल्यूम करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हेमिस्फीयर है, हेमिस्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, two pi, two by three pi R cube. ठीक है, two by three pi R cube hemispherical part का वॉल्यूम निकालने का फार्मूला है। तो इसका two by three pi R cube और इसका same two by pi R, pi, two by three pi R cube हो जाएगा, तो ये डबल कर दो इसका। ठीक है, क्योंकि ये भी हेमिस्फेरिकल पार्ट है, ये भी हेमिस्फेरिकल पार्ट है, डबल कर दिया। प्लस में क्या करना है, प्लस में सिलेंडर का वॉल्यूम, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या बनेगा, पाई आर स्क्वायर एच। लो जी, अब इसमें देखो रेडियस तो दोनों का सेम है, जो रेडियस हेमिस्फेरिकल पार्ट का है वही सिलेंड्रिकल पार्ट का है। ठीक है, तो चेंज क्या है, चेंज इसमें देखो कि इसमें तो एच नहीं है, इसमें एच है, बस कुछ नहीं है चेंज। ठीक है, तो वैसे का वैसे ही कर देंगे हम लोग। चलिए कॉमन निकालो पहले आप लोग, तो पाई पाई कॉमन आ जाएगा। ठीक है, आर क्यूब और आर स्क्वायर में से आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, क्या बच गया, two into two four by three. ठीक है, पाई आर क्यूब में से पाई आर स्क्वायर कॉमन है तो यहाँ पर आर बच जाएगा, प्लस में pi R square H, pi R square बाहर है तो यहाँ पर एच हो जाएगा। ठीक है, यहाँ वैल्यू फिल कर सकते हैं, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, twenty two by seven into R square. हाँ जी, क्या है रेडियस इसका 1.4, तो यहाँ पर 1.4 आ जाएगा, फिर से मल्टीप्लाई में 1.4 आएगा, इंटू में four by three R R की वैल्यू हमारे पास क्या है? आर की वैल्यू है वन पॉइंट फोर प्लस में एच। हाँ जी, सिलेंडर की हाइट कितनी है? टू पॉइंट टू। सिलेंडर की हाइट है टू पॉइंट टू, तो यहाँ पर टू पॉइंट टू आएगा। लो जी, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा? Twenty two by seven into one point four multiply one point four, ये हो जाएगा वन पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है। हाँ जी, फोर को वन पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा five point six by three plus में टू पॉइंट टू बाय वन हो जाएगा। ट्वेंटी टू बाय सेवन वैसे का वैसे ही मल्टीप्लाई वन पॉइंट नाइन सिक्स आ जाएगा, एलसीएम थ्री आएगा, तो थ्री से three cancel, five point six plus three को मल्टीप्लाई कर दो इधर six point six, twenty two by seven multiply one point nine six. हाँ जी, नेक्स्ट क्या है? Five point six plus six point six कितना हो जाएगा ये? सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व। हाँ जी, नेक्स्ट क्या है? यहाँ सेवन हो जाएगा, सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व हो जाएगा, बाय में हमारे पास थ्री आ जाएगा। हाँ जी, इसकी कैलकुलेशन करनी है अब हमने। यस स्टूडेंट्स, तो ध्यान दें कैलकुलेशन वगैरह कैसे करनी है। Twenty two by seven multiply one point nine six है, इंटू में five point six plus six point six by three है, तो वन पॉइंट नाइन सिक्स वैसे का वैसे ही इनको ऐड कर देंगे तो ट्वेल्व पॉइंट टू बाय में थ्री वैसे का वैसे आएगा। तो यहाँ पर वन पॉइंट नाइन सिक्स को सेवन से आपने कैंसिल करना है, डिवाइड करना है, तो ये बनेगा ज़ीरो पॉइंट टू एट। ध्यान दें ये ज़ीरो पॉइंट टू एट है, ठीक है। तो इसके बाद आपने क्या करना है, ट्वेंटी टू को ज़ीरो पॉइंट टू एट से मल्टीप्लाई, फिर ट्वेल्व पॉइंट टू से मल्टीप्लाई, तो ये बन जाएगा seventy five point one five two, ठीक है, बाय में थ्री है। अब थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा ऑलमोस्ट लगभग twenty five point zero five cube centimetre, ठीक है। तो ये आ चुका है वन गुलाब जामुन का टोटल वॉल्यूम, ठीक है। और इन्होंने क्या पूछा है हमसे कि 45 गुलाब जामुन का वो अपने गुलाब जामुन में जो सिरप है, शुगर सिरप है, वो कितना होगा। तो ये तो एक ही गुलाब जामुन का वॉल्यूम है, 45 गुलाब जामुन का वॉल्यूम मैंने इस साइड पे निकाला है, ध्यान देंगे।
एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम ये है, 45 गुलाब जामुन का वॉल्यूम निकालना है तो 45 से इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो वन गुलाब जामुन का जो वॉल्यूम है वो है 25.05 मल्टीप्लाई में 45, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 45 गुलाब जामुन मतलब 45 गुलाब जामुन का वॉल्यूम आ जाएगा 1127.25 क्यूब सेंटीमीटर, ठीक है। तो 45 गुलाब जामुन का ये हमारे पास वॉल्यूम है। अब आपने क्या करना है, 45 गुलाब जामुन में जो शुगर सिरप है, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ शुगर सिरप निकालना है इन 45 गुलाब जामुन। तो क्या करेंगे, कितना है, स्टार्टिंग में इन्होंने बोला था, ठीक है, मैथमेटिक्स में देखो कि वन गुलाब जामुन में जो शुगर सिरप है वो कितना है, वो 30% ही है, ठीक है, 30% हमारे पास शुगर है। तो आप लोग जो टोटल वॉल्यूम आया है अपने पास 45 गुलाब जामुन का, उसको 30% से मल्टीप्लाई कर देंगे। 30% से मल्टीप्लाई करने का मतलब है मल्टीप्लाई में 30 बाई हंड्रेड कर देंगे, परसेंटेज काटेंगे तो बाई हंड्रेड हो जाएगा, जीरो से जीरो कट करो। इसके बाद 1127.25 की 3 से मल्टीप्लाई करके और बाय में 10 है उसके अकॉर्डिंग आप पॉइंट लगा दो, तो ये बन जाएगा 338.17 क्यूब सेंटीमीटर, जो कि 45 गुलाब जामुन में टोटल शुगर सिरप है, ठीक है। तो काम बिल्कुल इजी है, ठीक है, जस्ट आपको फार्मूले लर्न होने चाहिए, ओके। तो ये थ्री सम हम इस वीडियो में कवर कर रहे हैं, तो आई होप कि आपने समझा होगा इनको। कैलकुलेशन भी मैंने कंप्लीट कर दी है, ठीक है, थोड़ी सी कैलकुलेशन लेंथी है, ये मेथड इजी है, ओके। तो आप कैलकुलेशन के लिए प्रैक्टिस करेंगे सम्स की, ओके स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में हम थ्री सम ही करेंगे, तो नेक्स्ट सम्स के लिए नेक्स्ट वीडियो बनेगा। Okay students, all the best, thank you so much.